नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं KnowledgeGATE प्लेटफॉर्म पे। इस प्लेलिस्ट में अभी हम बात कर रहे हैं toc के बारे में, और ये जो आइडिया है इस वीडियो में एग्जैक्टली मैं डिस्कशन करने वाला हूँ, dfa को डिफाइन करने वाला हूँ। लास्ट वीडियो में ऑलरेडी एक मशीन हम डिज़ाइन करके देख चुके हैं, है ना। तो बेसिक बेसिक लॉजिक क्लियर है। उससे पहले मैं मैथमेटिकल डेफिनेशन डिफाइन नहीं करना चाहता था, because then in that case it have created a lot of confusion. But अभी आपको पता है कि यार अच्छा ये एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, स्टार्टिंग विद ए वाला पैटर्न हमने डिज़ाइन कर लिया। अब कुछ बातें आपको ऑब्जर्व कराता हूँ। देखो जो मशीन अभी हमने डिज़ाइन की that is called as finite automata. अब दो शब्द हैं, दोनों को ध्यान से समझिएगा। When you say finite, what is finite? Number of states. तो जो स्टेट्स हैं वहाँ पे हमने तीन स्टेट बनाई लास्ट वीडियो के अंदर, तीन स्टेट हैं, तो जो टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स हैं वो फाइनाइट है, इस वजह से इसको हम फाइनाइट ऑटोमेटा बोलते हैं। और बाकी आपने देखा ट्रांजिशन के थ्रू उसके ऊपर हमने काम किया, एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे गए, क्या क्या किया, क्यों किया, अभी दोबारा उस बात को डिटेल में डिस्कस करूंगा। फाइनाइट ऑटोमेटा को इन जनरल दो टाइप में हम डिवाइड करते हैं, एक होता है विदाउट आउटपुट, एक होता है विद आउटपुट। अभी विदाउट आउटपुट और विद आउटपुट की क्या कहानी ये समझो। अभी अगर आपने ऑब्जर्व किया और जो मशीन हमने बनाया था ना, वो मशीन के अंदर आउटपुट था कि नहीं था? आउटपुट नहीं था सर, वहाँ तो हम एक्सेप्ट करा रहे थे, final state था। तो ये जो जनरल मशीन है ये विदाउट आउटपुट होता है, because machine से आउटपुट कैसा, जैसे हमने समझा मशीन्स आर एक्सेप्टर्स, वो किसी लैंग्वेज को एक्सेप्ट करते हैं, तो वहाँ आउटपुट की बात होनी नहीं चाहिए। दूसरा जो एजेंडा है that is without output, with output माफ़ कीजिएगा, वो आगे जाके हम पढ़ेंगे। हालांकि ये अंडरस्टैंडिंग इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ बेसिक लॉजिक आना चाहिए। दो आइडियाज़ यहाँ होते हैं, Mealy machine and Moore machine. In machines के अंदर final state का कंसेप्ट नहीं होता, ये these are called generators, ये जनरेट करते हैं, दे जनरेट आउटपुट। वो कैसे करते हो मैकेनिज्म में आगे डिस्कस करूंगा। फिलहाल हम कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं वो फाइनाइट ऑटोमेटा जिनमें आउटपुट का कोई मैकेनिज्म नहीं, जो बेसिकली एक्सेप्टेंस की बात करते हैं। मैंने बहुत सोचा रियल लाइफ से कौन से एग्जाम्पल निकाल के लाऊं जो आप इस बात को समझ सको। देखो लूडो तो हर किसी ने खेला होगा, लॉकडाउन में तो मैंने सुना है कि you know कुछ लोग तो लूडो किंग बन गए, समथिंग लाइक this. अब लूडो के अंदर देखो होता क्या है, आपके पास एक क्या बोल सकते हैं, एक गोटी बोलते हैं हम लोग, तो एक गोटी है, है ना, एक स्टिकर है, what ever it is, और जो जो नंबर आता जाएगा there a pre defined path, वो पाथ पे आप चलते जाओगे और पूरा मैकेनिज्म है बीच में, you know कहीं कहीं पे आप सेफ रहोगे, कहीं पे कोई आपको कट कर सकता है, ये पूरी कहानी है। बट ध्यान से एक बात समझो, जब भी इन केस ऑफ दिस मुझे कुछ याद करना होता है, मान लो मेरा चार आया, फोर आया, क्या करता हूँ मैं, मैं फोर स्टेप आगे बढ़ता हूँ। सो बेसिकली एक बड़ा सिंपल सा लर्निंग लूडो हमको देती है, जिस ludo is nothing but a finite automata. So why it is so, because sir यहाँ पर अगर कुछ भी याद करना है then you just change your states, आप अपनी स्टेट चेंज कर लो, और जैसे ही आपने स्टेट चेंज किया, अब आपकी प्रेजेंट स्टेट ये बता रही है कि चार आया होगा, क्योंकि स्टार्ट यहीं से होता है, और अगर अभी आप यहाँ पहुँच गए तो हंड्रेड परसेंट चार आपके आए हैं तभी आप यहाँ तक पहुँचे, इजंट it. और रियल लाइफ में बहुत जगह ये मैकेनिज्म हम फॉलो करते हैं।
लाइन लगी हुई है, है ना। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे आपकी स्टेट चेंज हो रही है, आपकी प्रेजेंट पोजीशन ये बता रही है कि आप कितना वेट कर चुके हैं। लुक एट दिस, इसको क्या बोलते हैं, इक्कल दुक्कल बोलते हैं, व्हाटएवर जो भी आप बोलते हो। यहाँ पे देखो ये गुड़िया खेल रही है, जब भी कोई नंबर आता है then you proceed forward again by changing your states, आप गेम में अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हो। Isn't it a method of remembering something? Same idea बात करता है फाइनाइट ऑटोमेटा, जो हमने बना के देखा भी था। सो फाइनाइट ऑटोमेटा में क्या कोई ऑक्सिलरी मेमोरी हमारे पास है? Stack, queue, link list, data structure से कोई मेमोरी एलिमेंट ले लेते हैं हम? नहीं, वो लेंगे ना सर तो पूरा सिस्टम बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो बजाय इसके कि कोई स्पेसिफिक मेमोरी एलिमेंट हम सर्च करें, हम बस स्टेट चेंज करते जाते हैं और जैसे जैसे स्टेट चेंज करते हैं वैसे वैसे कहानी हमारी आगे बढ़ती जाती है, चीज़ें और सही तरीके से सॉर्ट होती जाती हैं। और अगेन क्योंकि नंबर ऑफ स्टेट्स फाइनाइट है तो हमारी मेमोरी भी फाइनाइट है, हमारी कैपेबिलिटी भी फाइनाइट है, एंड that is why हम तो खुद मान रहे हैं कि toc क्या कोई बहुत कॉम्प्लेक्स मशीन है? नहीं, it is a machine of one of the most simplest nature, that is, uh, finite automata. अब अगर इस बात को मैं टेक्निकली डिफाइन करूं, दोबारा एक छोटा सा मशीन बना लेते हैं ताकि साथ साथ हम ऑब्जर्व कर सके। तो क्यू नॉट से स्टार्ट करेंगे, ए आया तो हम पहुंचे क्यू वन पे, and there I have a loop, और बी आते ही मैं आपको लेके जा रहा हूँ सर डेड स्टेट के ऊपर, एंड देयर इसको यहाँ बैठा के रखेंगे। अब अगेन देखो अंडरस्टैंडिंग क्या है, फाइव टपल्स यूज करते हैं हम DFA को डिफाइन करने के लिए, Q sigma delta S N F। एक एक करके बात करता हूँ। What is capital Q? Now capital Q is the set of states. अब यहाँ पर इस मशीन के अंदर कितने स्टेट है? थ्री स्टेट्स हमारे पास है। तो अगर मैं यहाँ पर डिफाइन करूँ, so Q naught, Q one, Q two, तीन स्टेट्स हमारे पास हो गए। क्या किसी भी फाइनाइट ऑटोमेटा में जीरो स्टेट्स हो सकते हैं? नहीं। क्या इनफाइनाइट स्टेट हो सकते हैं? नहीं। So this set will always be finite and non empty. Very very important point. Second चीज जो यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है, आ, सिग्मा। यहाँ पे मैं दो सिंबल यूज कर रहा हूँ, सिग्मा पे तो पहले भी हमने काम किया, तो sigma is the input alphabet जिसके पास कुछ सिंबल्स होंगे जो हम इस्तेमाल करेंगे अपनी लैंग्वेज को बनाने के लिए। Again, this is also finite and non-empty. Can you have a language without a symbol? No. Can you have a language with infinite symbol? Actually no. So again, finite yet non-empty. Transition function, ये जो हम मूव्स कर रहे हैं इसको कैसे ऑब्जर्व कर सकते हैं? जैसे यहाँ देखिए, on a state Q naught अगर इनपुट सिंबल आया ए, है ना, then I'll make to make a transition to some other state Q1. That is how you write transition function. किसी Q cross sigma implies to next state Q. किसी स्टेट पे जब सिंबल आएगा तब अपना ट्रांजिशन डिफाइन करेंगे। अब यहाँ पे एक बात क्लियर कर देता हूँ, right now we are in the world of DFA. It means her state पर हर सिंबल के लिए एग्जैक्टली एक ट्रांजिशन होगा, ना उससे कम होगा ना उससे ज्यादा होगा। Please understand, on every state for every symbol there will be exactly one transition, है ना। बाद में हम जाके पढ़ेंगे एनएफए वाली जो अंडरस्टैंडिंग होती है वहां पे एक्सक्यूज मी, वहाँ पे we have we we can have more than one transition और we can have no transition, but यहाँ पर always and always we have exactly one transition. Very important point. Last next thing is initial state. Initial state will always be one. Initial state एक होगा किसी भी DFA के अंदर, इवन उसके जितने भी वेरिएशन है, DFA, NDFA, epsilon NFA, हर किसी के अंदर सिर्फ एक इनिशियल स्टेट होगा, ना एक से कम होगा ना एक से ज़्यादा होगा, सिर्फ एक होगा। और यहाँ पर I think what is the initial state, Q naught is the initial state. The last thing is final state, और to be precise set of final state. यहाँ पर तो एक ही final state है, वो है Q1। क्या किसी, इसकी लिमिट्स हमेशा याद रखना है, ये देखो कैसे मैं डिफाइन कर रहा हूँ, जीरो टू एन। क्या किसी DFA के अंदर ऐसा पॉसिबल है कि जितनी भी स्टेट हो वो सबकी सब फाइनल हो? बिल्कुल ऐसा हो सकता है। आगे जाके हम कुछ ऐसे लैंग्वेजेस के लिए मशीन डिज़ाइन भी करेंगे जहां पर you know in reality you need more than one, one final state, एक में काम नहीं चलेगा। But is it also possible to have a finite automata without a final state? Yes. Sir वो क्या एक्सेप्ट करेगा? सर वो कुछ भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। इंडिया में इतने सारे लोग हैं, सब कुछ ना कुछ कर रहे हैं क्या? नहीं, ज़्यादातर लोग तो कुछ भी नहीं कर रहे, हम उनको कुछ बोल रहे हैं क्या? नहीं, still they are Indians, isn't it? So now this is a finite automata which have only one state and there is no final state and then you have a self loop and it is working as simple as that. कोई प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं है। तो ये भी एक लर्निंग है जो हम काम कर सकते हो। फाइव टपल्स हमारे पास है, ये क्या एक्सेप्ट कर रहा है? एम्प्टी लैंग्वेज। ये भी तो एक तरह का लैंग्वेज है ना, empty set is also a set. So that is how you can define five tuples. और बाकी जैसे जैसे इसे चलाते जाएंगे, इस पर काम करेंगे और क्लैरिटी आपको होगी। दिस मॉडल इज अगेन, जैसे हम प्रोसेस करते हैं ना वन बाय वन, हम ये मान के चल रहे हैं कि एक टेप हमारे पास है, आप हमें इनपुट स्ट्रिंग दोगे, जैसा जैसा स्ट्रिंग दोगे बेस्ड ऑन that मैं ट्रांजिशन लेते जाऊंगा और जहाँ पे जाके मैं होल्ड करूंगा बेस्ड ऑन that मैं डिसाइड करूंगा स्ट्रिंग एक्सेप्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा। Okay, so that is okay, ये सिंपल बात है। एक बार जरा मैं दोबारा से और जल्दी से डिफाइन कर देता हूँ how you can represent an idea. बल्कि ये जो भी हमने एग्जाम्पल देखा उसी को याद कर लेते हैं। सो क्यू नॉट पे क्या किया था, क्यू नॉट पे ए आया, हम क्यू वन पे गए, क्यू नॉट पे बी आया, हम क्यू टू पर गए, क्यू वन पर अगर ए आया, क्यू वन पे तो दोनों जगह हम सेल्फ लूप कर रहे थे और क्यू टू पर भी दोनों जगह हम सेल्फ लूप कर रहे थे। Now that is the most classical method. तीन तरीके हो सकते हैं। The question is how you represent a DFA. ये मशीन इतनी ज़्यादा बार पढ़नी है, एग्जामिनर भी अलग-अलग तरह से कॉम्बिनेशन लिखेगा, रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हैं। एक तरीका है आप टेबल बना के कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर हमने कर लिया, किस स्टेट पर किस सिंबल पे क्या करना है, ऐसा मूव्स हमने लिख दिया। अब final state can be represented by double circle, initial पे एज लगा दो। एक मेथड स्टेट डायग्राम जो हम ऑब्जर्व करके आए हैं, बबल्स बनाएंगे, एजेस बनाएंगे and then we see the transition. And one last thing is transition IDs. कभी-कभी, आ, वो बहुत सारी इंफॉर्मेशन लिख देता है, कैसे इस तरह से लिखेगा, डेल्टा How you write it down? Q naught पर जब भी इनपुट ए आएगा तो मेरे को क्या करने का, मेरे को Q1 पे जाने का। Now that is called the transition ID और ट्रांजिशन इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन। कभी-कभी जब टेस्ट हो, एग्जामिनर का मन हो, इस तरह से भी चीज़ों को रिप्रेजेंट किया जाता है। तो अगर कोई ऐसा लि-, आपको लिखाना नहीं है, अगर कोई ऐसा लिख के रखा है तो एटलीस्ट इतनी अंडरस्टैंडिंग हो कि हाँ हम पढ़ के समझ पा रहे हैं कि ये क्या बात कर रहा है। Yes, so this is again one understanding. So representation की मैंने आपसे बात कर ली, एक्सेप्टेंस की एक बार और बात कर लेता हूँ। आइडिया क्या है, देखो वन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो अगेन समय के साथ हम समझेंगे, DFAs are complete system. मुझसे बोलो क्या, DFA are complete system, string valid है कि इनवैलिड है, मैं कभी आपसे बात करना नहीं छोड़ूँगा, मैं पूरा स्ट्रिंग ट्रेवर्स करूँगा। फॉर एग्जाम्पल ये DFA हमने बनाया क्या करने के लिए, स्टार्टिंग विद ए। अब मान लो आप बोल रहे हो सर मेरा एक स्ट्रिंग है B A and then B B and then A B and लंबा पैटर्न। अभी इसकी शक्ल देख के मेरे को समझ आ रहा था this is not going to be accepted sir. पूरा कंडीशन ही ये था कि पहला सिंबल ए होना चाहिए, आपका पहला सिंबल ही लुक एट दिस बी है। अभी पहला सिंबल ही बी है तो उसको कैसे मैनेज करेंगे सोचिए, इजंट it, ये काम नहीं कर पाएगा। बट अब यहाँ पर ये बात आपको ध्यान से सोचनी पड़ेगी, DFA ऐसा नहीं कि रिस्पॉन्ड नहीं करता, वो करता जाएगा। क्यू नॉट पे बी आया, मैं क्यू टू पर जाऊंगा, फिर क्यू टू पर ए आएगा, I keep looping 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 looping, पूरा स्टेट, पूरा ये स्ट्रिंग ट्रांजिशन करने के बाद, पार्सिंग करने के बाद मेरी मशीन हॉल्ट करेगा। ऑब्वियसली इस केस में कहाँ पे हॉल्ट करेगा, Q2 पे। और तब मैं चेक करूंगा कि जहां पर हॉल्ट किया है वो स्टेट फाइनल है कि नॉन फाइनल है। अगर नॉन फाइनल है तो स्ट्रिंग एक्सेप्ट नहीं होगा, अगर फाइनल है तो एक्सेप्ट होगा। प्लीज अंडरस्टैंड, फॉलो कर पा रहे हैं क्या? हाउ कैन यू डिसाइड क्या DFA पे एक स्ट्रिंग के लिए एक से ज़्यादा ट्रांजिशन हो सकते हैं? नहीं, यूनिक मूव है, हर स्टेट पर हर सिंबल के लिए एक ही मूव है, तो I know कि ये किस तरह से प्रोसेस करेगा, इसमें और कोई चेंज नहीं हो सकता। इसी तरीके से इसमें हम काम करेंगे। तो पहले हमेशा हमेशा किसी को रास्ते में छोड़ने का नहीं, आपको पता है कि नहीं पता है वो बाद में देख लेंगे। आप पहले पूरा स्ट्रिंग प्रोसेस करें, अगर आपको ये पता भी है कि एक्सेप्ट नहीं होगा तब भी प्रोसेस करेंगे आप। जब प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो मशीन हॉल्ट करेगा, जब स्ट्रिंग खत्म हो जाएगा मशीन हॉल्ट करेगा, जब मशीन हॉल्ट करेगा तो आप देखेंगे कि वो फाइनल पे है कि नहीं, और फाइनल पे होगा तो बोलेंगे एक्सेप्ट, नॉन फाइनल पे होगा बोलेंगे reject. That is how you write it down. कैसे बोलते हैं? There is a language defined by this machine M, every string W which belongs to sigma star, obviously sigma star से बाहर तो कुछ नहीं है, yes, will be accepted, will belong to the language defined by this machine. कैसे? देखो ट्रांजिशन पे लगाया star, starting from the starting state और initial state, parsing the string W, taking any number of moves. अगर मैं final state पे पहुंचा, कह रहा है एक्सेप्टेंस का कंडीशन क्या है, आपका स्ट्रिंग इनिशियल से स्टार्ट करूंगा, ट्रांजिशन लेते जाऊंगा, अगर बाद में फाइनल पे पहुंचूंगा, होल्ड करूंगा तो एक्सेप्ट है वरना रिजेक्ट है। Now that is how you can define the acceptance by DFA.
सो, मेरे ख्याल से इसके जो अलग अलग थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग आइडियाज़ हो सकते थे वो सारे पॉइंट्स मैंने डिस्कस करने की कोशिश की है। अगेन अभी बहुत सारा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, पहले पूरा कॉन्सेंट्रेट करेंगे DFAs के ऊपर, then will go to minimal and then epsilon and then blah blah blah, धीरे धीरे चीज़ें सीखते चलेंगे। यहाँ तक पहुँच गए हैं, वीडियो समझ आई है, लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करिए, बहुत अच्छा लगता है कमेंट पढ़ने के बाद एक नया मोटिवेशन मिलता है। चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, bye bye.
दोस्तों अगर आप मुझसे सारा सिलेबस डेली थ्री आवर्स लाइव पढ़ना चाहते हैं तो गेट कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइब करिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, रेफरल कोड यूज करिए K G Y T ten percent discount के लिए। बाकी सारी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।